संजीव कुमार देखो सिंपल हार्मोनिक मोशन में अभी तक जो हम लोग सीखे वो एक तरह से समझो कि तुम दिफिनिशन ऑफ एक्वेशन जो उसके डिस प्लेश्मेंड वेलोसिटी एकसलेशन एनर्जी से रिलेटेड था और फेज कॉंस्टेंट से रिलेटेड कंसेट तुम सीखे हो लास्ट में हम तुमको सिखा रहे थे स्प्रिंग मास सिस्टम से रिलेटेड एक कोसन को बतला थे अंतिम में आप जो है उसी को कुछ और बात हम सिखा रहे हैं पहले थोड़ा वो देखो आज के क्लास में क्या क्या हम लोग पढ़ेंगे एक तो हम स्प्रिंग मास सिस्टम का एक और मेथर तुमको बता दे रहे हैं फिर पढ़ेंगे सिंपल पेंडूलम को उसके अप्लीकेशन्स को ठीक ना तो चलो अगर हम लोग बात करें स्प्रिंग मास सिस्टम जो एक जामपल हम लोग पिछले क्लास में लिये थे चलो उसी एक जामपल को ले रहे हैं सफोज करो एक इस प्रिंग है जो हारिजेंटली प्लेस किया गया इसमूद सर्फिस पे ठीक ना यह समूद सर्फिस है अभी यह स्प्रिंग अपने नेचुरल लेंथ में है वो रिजनल लेंथ में इसी पोजीशन में ब्लॉक भी जो है एम मास का ब्लॉक है और यह रुका हुआ है सपोज करो इस प्रिंग कॉंस्टेंट जो है के यह जो है फिक्स्ट वाल है यह केंडिस का इस स्प्रिंग को अटेच कर दिया गया तो जाही रहे अगर ब्लॉक को यहां रख करके छोड़ दोगे तो ब्लॉक रुका हुआ रहे गा तो इस पोजीशन को क्या बोलते हैं तो मीन पोजीशन बोलते हैं अगर इस ब्लॉक को तुम कुछ वेलासिटी से प्रोजेक्ट कर दिया तो जैसा कि तुम अलड़ी जानते हो इसका मोसन SHM होगा अब जेनरली तुम से कहा जाता प्रूफ करो इसका मोसन SHM होगा और टाइम प्रियर्ड और फोसिलेशन बतलाओ अलड़ी एक मेथड तुमको हम सिखाये हुए इस कोशन को पिछले वीडियो में तुम देख ले ना अब जो है इसी को एक और मेथड तुमको सिखा रहे हैं अइसा नहीं कि हम हर कोशन तुमको दो-तीन मेथड से नहीं बताते रहेंगे वह हम कन्फ्यूज करना नहीं चाहरें और देखो यह होता है कि एक ही बात को बार-बार रिपीट करने सुके वाल टाइम पास होता है कुछ नया कंसेप्ट तो आता नहीं है इसलिए हम लोग जो है न वो टॉपिक को भी आगे बढ़ाना है देखो ज्यान से माल लो यह ब्लॉक इस पोजिशन में था प्रोजेक्ट कर दिये वी नॉट वेलोसिटी से अब जैसे जैसे आगे जाएगा स्लो होते जाएगा ना माल लो इसका वेलोसिटी भी हो गया आई स्प्रिंग में इलोंगेशन एक्स हो गया अब यह जो सेकेंड मेथड है उसमें हम लोग एनरजी कंजर्वेशन को यूज मेलाते हैं देख लो फ्रिक्षन वगरा तो है नहीं तो जो सिस्टम का मेकेनिकल एनरजी है वो तो कंजर्व होगा तो फ्रॉम एनरजी कंजर्वेशन इनिशियल इज एक्वल टो इफाइनल तो इनिशियल एनरजी देखो स्टार्ट में ब्लॉक यहाँ है अगर तुम रिफ्रेंस लेवल ले लो इसको तो स्टार्ट में ब्लॉक जो है इस पोजिशन में है तो काइनेटिक एनरजी जो है कितना हो गया हाफ एम भी नॉट स्कॉर देखो यह हो गया काइनेटिक एनरजी स्प्रिंग में कोई लोंगेशन है नहीं तो spring में तो कोई potential energy stored नहीं होगा final energy जब लिखोगे तो block यहाँ पर तो block का kinetic energy half MbA square और spring energy half KxA square ठीक ना spring में लोगे इसा next होगा हाँ जहां तक potential energy का सवाल है gravitational potential energy MgH का तो बोलेंगे कि भाई देखो reference level पर तो इपहले भी था और reference level पर इबाद में भी है height वगरा तो gain किया नहीं तो MgH लिखने की कोई जरूराथ है नहीं तो आप जो है इसको differentiate करो with respect to time है ना differentiate with respect to time देखो यह बिलकुल अलग method है अक्सर यह method हम लोग follow नहीं करते हैं लेकिन देखो होता क्या है ना कि कुछ-कुछ बात है कि जो नया बात एक सीख लिए तो कहीं बेतर ही नहीं है चलो एक से जादा method तुम जानते हो method और भी है वो भी हम सिखाएंगे आगे के example में लेकिन एक नया method सिखो differentiate with respect to time देखो जैसे जैसे block आगे जाएगा उसका kinetic energy जो है वो तो change होगा नहीं slow होते जाएगा ना एकस भी बढ़ेगा तो potential energy भी बदलेगा लेकिन इन दोनों का जो sum होगा यानि ये जो total energy है इसमें कोई changing होने वाला नहीं है इसका मतलब ये जो term है न वो constant है और constant का differentiation क्या होता है जीरू अब देखो half MBA square तो MBA square को differentiate करोगे तो 2V dv by dt है ना 2V dv by dt plus half kx square तो x square का 2x dx by dt बोलो कोई दिकत है क्या ठीक ना x square का differentiation अगर x के respect में करते हैं तो 2x होता है लेकिन time के respect में करना है तो क्या लिखना परेगा 2x dx by dt वैसे ही भी square का differentiation भी के respect में करते हैं तो केवल 2v लिखते हैं लेकिन time के respect में करना है तो 2v dv by dt लिखना होगा देखो तो 2 to cancel mv dv by dt को acceleration बोलते हो 2 to cancel kx देखो फिर से बतला दे रहे हैं simple harmonic motion में हम लोग acceleration को f से denote कर देते हैं क्योंकि अक्सर amplitude को a से denote करना होता हूँ confusion से बचने के लिए dx by dt मतलब velocity न हुगा तो देखो जी kx into v देखो तो v और v common होकर गायब हो गया 0 is equal to mf plus kx तो बतलाव acceleration कितना हो गया तो minus k by m into x बोलो इधर लाएंगे तो होगा न चलो जो किस्टेप लिख ही दे रहे हैं mf is equal to minus kx यानि acceleration कितना minus k by m into x देखो तो तुम जानते हो न कि जब भी acceleration आ जाए minus some constant into displacement तो इसका मतलब क्या होता है कि motion SHM होगा यानि इतना तो proof हो गया कि बोलेंगे that is motion of block motion of block will be SHM और ये भी जानते हो न कि simple harmonic motion में ये जो constant term है वो omega square के equal होता है बड़े होना acceleration होता है minus omega square x तो बोलो तो ये जो omega square है omega square है वो कितने के equal हो गया तो omega square equal हो गया k by m के तो omega क्या हो गया under root k by m और जानते हो ना omega होता है 2 pi by t under root k by m time period हो गया 2 pi under root m by k देख लो पिछले method सभी बनाये थे same यही ना result आया था समझ गया तो चलो दो method बतला दिये अब जो है ना इसका जो है screenshot ले तो अब हम लोग आगे जो है वो simple pendulum को पढ़ते है तो को spring से related को है ना आभी हम लोग बहुँ सारा concept सीखेंगे vertical oscillation हो एक से जादा spring हो spring स्रीज में हो parallel हो mixed हो बहुत तरह का कैसी जभी सीखना है बस के वक तुमको एक basic बाद सीखाई spring में कि जब भी spring oscillate करता है चाहे औरिजेंटली उसिलेट करें vertically oscillate करें उसका angular frequency होता है under root kya या time create होता है 2 pi under root n y k अब simple pendulum क्या है तो वो simple pendulum जो है समाज तो इसका definition है it consists of a small ball which is suspended suspended with the help of a light string एक light string से इसको हम लोग suspend करें समझ जैसे हम लोग एक धादा को लिये string को लिया और एक ball को suspend करें यह ball जो है ना string का जो length होता है उसके compression में ball का जो radius है वो generally बहुत छोटा होता है इसलिए small word उचलिया गया अगर मांडो बहुत का radius जो है small r तो यह समझो कि a very very greater than r इसलिए a plus r अगर लिखा भुगा रहा है तो उसको approximately क्या लिख सकते हो यह अब जैसे मांडो तुम से कोई का है कि 10 km plus 0.1 mm तो समझ रहे हो 10 km ही हो गया क्योंकि 0.1 mm तो बहुत कम है उसको तो count करें यानि कि a plus r approximately हम लोग क्या लिखेंगे अब इस pendulum को जो है कुछ velocity से project अब pendulum इस तरह से oscillate करेंगे तेक ना बस किसी को simple बेंगे ना नहीं है simple अब इसको और complex क्या करना है है ना चलो इस नातुल के तरह है ऐसे समझ दो इस दागा से जो है या wire से जो है इसको समझो कि एक a small object है oscillate करा दिये और इस तरह से oscillate कर रहा है इसी को हम लोग क्या बोलेंगे simple pendulum और जो है हमको प्रूफ करना है कि इसका motion exchange होगा और time period of oscillation तो दिखो जब simple pendulum oscillate करता है तो तो सही माइने में इसका बात जो circular ही होगा नहीं होगा यानि कि सही माइने में इसका बात को करना straight line path नहीं लेकिन अगर very small displacement का बात करें तो लगबग straight line होगा जी नहीं है ना लगबग straight line या पुरेट पे straight line होई नहीं सकता simple pendulum अब प्रॉक्स straight line होगा मान लोग किसी समय यह जो ball किसी समय यह जो ball वो इस position है किस पोजिशन में है यह एंगर जो है वो थीटा है तो जब हम लोगों को very small displacement का बात करना है तो थीटा भी very small होना जहीं याद रखना है एक तरह से small oscillation को कहा जाता है मत्रों बहुत large amplitude नहीं small amplitude के oscillation का बात हम दो करते हैं तो देखो तो बहुत जब यहाँ पर पहुंचे मेंचे क्या हो गया MD इधर हो गया Tension है ना अब प्रसोचो तो इसको वापस लाने वाला कौन फोर्स है तो इस ball को प्रोजेक्ट कर दिए इधर बहुत जा रहा है वापस ओन फोर्स आखिर इसको लाएगा तो तो थोड़ा देखना इसको थ्यांस इसको अगर आगे बढ़ा लिए यह अंगल थीटा तो बोलो यह भी थीटा होगा MD को अगर component में break करें तो इधर क्या लिखोगे MD cos theta इधर क्या लिखोगे तो MD sin theta है ना बोलो तो MD sin theta वो क्या चीज का काम कर रहा है MD sin theta काम कर रहा है restoring force का यह थीटा है यह थीटा है तो यह भी थीटा है तो इधर MD cos theta यही MD sin theta जो है इस गौल को वापस लाने में help करेगा क्या यानि तुम से कोई पूछे कि restoring force क्या होगा restoring force क्या होगा restoring force क्या होगा तो आगे minus पहले लगा देना इस लिए computational object आगे जा रहा है force की रोग कर रहा है यानि displacement के opposite है और यह इतने पे equal है MD sin theta देखो एक बात और जा जब theta very small तो sin theta को approximately हम लोग theta या 10 theta को भी approximately theta लिए कैसे sin 0 तो 0 लिखते हैं तो theta अगर ने लिजीवल हो बहुत कम हो तो वो जितना होता है उसी के approximately equal यानि कि theta अगर बहुत कम हो तो approximately किसके equal theta के यह याद रखना साइन के साथ 10 के साथ क्यूज कर से यहाँ लीप दे रहें theta in various इसलिए याद रखना यह small oscillation के लिए हैं SHM consider किया जाए आगे तुम समझोगे क्योंकि अगर ऐसा नहीं consider करेंगे तो प्रूफ नहीं होगा कि इसका motion SHM होगा theta का value क्या नहीं तो देखो यह L है जाहिए रहाँ वही string है तो यह भी L है और मालो इसका displacement X किसी समय X displacement तो सोचो सर्कुलम मुसम में तुम बढ़ता था गर इन R है यह R है यह theta है तो बतलाओ तो theta X, Y, R बलता था क्या तो यहां बोलेंगे theta कितना होगा X, Y, A यानि कि जहां पे sin theta है उसको approximately theta लिखेंगे अब फिर theta के जग़ा क्या put कर देंगे X, Y, A तो चलो इसको आगे बढ़ाओ यह restoring force कितने के equal mass into acceleration minus md shine theta को approximately क्या लिखें theta mm cancel acceleration minus g बलो theta को क्या लिखें तो X, Y, A देखो तो यह क्या आ गया है यह तुम्हारा आ गया acceleration is called to minus g by A into X क्या कर रहा है देखो तोगे आसे यह कर रहा है acceleration is called to minus some constant into X acceleration is called to minus some constant into X है ना यारी acceleration हो गया directly proportional to minus X इसे proof हो गया ना कि that is motion of simple pendulum simple pendulum will be SH है है ना और यह जो constant term है जैसा कि तुम जानते हो इस constant term को हम लोग क्या लिखते हैं omega square तो omega कितना हो गया under root g y a omega को हम लोग क्या लिखते हैं 2 pi y p under root g y a अब बदलाओ तो यहां से यह बात याद रखना इसको क्या पढ़ते हैं angular frequency नौट कर लो क्या angular frequency जाब spring mass system रहे तो angular frequency अनि omega करोल कौन करता है under root k y a जब simple pendulum रहे तो omega का रोल कौन करता है under root g y a लेगवाद याद रखना यह pendulum चाहे amplitude छोटा हो या बड़ा हो जब भी अगर उसी rate करेगा ACM अगर motion होगा तो बहले velocity ज़्यादा यह कम तुम दे सकते हो amplitude बढ़ागट आ सकते हो लेकिन angular frequency जो है वो क्या है permanent है वो कितने के इपोल होता है under root g y a और इसके help से तुम time period of oscillation निकाल सकते हो बोलो time period निकालेंगे तो क्या लिखें 2 pi under root a y तो हम लोग simple pendulum का time period of oscillation कैसे निकालेंगे यह तो सिर्किया तो यह काम करो इसका पहले तुम लोग एक screen shot लेए अब देवा अब हम लोग कुछ work करते हैं जो simple pendulum जो बढ़ है इसके application पर best यानि कि इससे related जो है किस तरह से motion पूछा जा सकता है कुछ की example को देखते हैं देखो यह बात की तुम जानते ही हूं कि कोई भी concept को तुम अगर सीखो और जब तक उसको application में यानि यूज में नहीं लाओ तो याद रखना वो concept जो है कभी भी बहुत बेहतर नहीं हो सकता है ठीक ना इसले हम लोग कुछ एक्जांब करते हैं सबसे पहले तो जोसे तुम से कोसा ऐसे कह देगा एक लिफ्ट है उसमें pendulum suspended कराया गया है लिफ्ट है एक्सलेशन से उपर जा रहा है नीचे जा रहा है या constant velocity से जा रहा है या car में pendulum डटकाया हुआ है car ये acceleration से और एक्सलेशन से और एक्सलेशन से वर एक्सलेशन करने लगा time period of oscillation कैसे निकालेंगे बहुत तो रकत question तुम से पुछा जाए तो चलो question है find time period of oscillation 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 of given simple pendulum simple pendulum simple pendulum in given cases चलो अलग-अलग case ले रहे suppose एक simple pendulum simple pendulum एक lift में इसको suspend करते है अब तुम से कहा गया कि अगर वो शिलेट कराके छोड़ दें कि स्ट्रीं का लेंथ L है और ए स्मॉल बॉल इसमें लटकाया हुआ बतलाओ time period of oscillation क्या हुआ एक चीज़ तो समझ गया ना time period को मतलब है यह तो जानते हो मास को देर आप simple pendulum का time period depend नहींगा अगर तो बोलेंगे time को मास से इसका कोई लेना देना कोई कहना हम ज्यादा velocity से प्रोजेक्ट कर दिया अब time तो बोलेंगे कि देखो इसको velocity हम पेचोड़ से मतलब नहीं है यह length और g पे depend करता है लेकिए अब थोड़ा देखना जो बाह समझा रहे अगर तुम से कोई कर देख velocity और नीचे लगा राख देख ठीक है याद करो तुम कभी zero force पढ़ा था तुम ऐसा सोचो तुम इस लिफ्ट मेहीं बैट लिए तो लोग कहीं बैट लिए याद करो नीवतांस को जब पढ़ा था उसमें zero force बताया गया क्या कहीं भी पढ़ा होगा तुसको सिखा होगा जानता होगा नहीं जानता होगा तुम देखो काम ऐसे चाए समझों तुम कहां बैटे हुए वो इस lift में तो जिसमें तुम बैट जाते हो तुमको रूखा हुआ नजराता है तुमको लगेगा काई lift रूखा हुआ लेकिन lift में बैठा हुआ आदमी को एक नया force जो है दिखता है जिसको बोलते हैं pseudo force और वो force किधर होता है तो जिस फ्रेम में वो आपके बैठा हुआ हो जिस lift में आपके बैठा हुआ हो उस lift का acceleration जिदर है pseudo force उसके opposite यानि यह acceleration से lift जा रहा है तो pseudo force जो opposite में होगा और वो कितने के equal होता है तो aim into a aim object का mass और यह होता है उस lift का उस फ्रेम का acceleration यहाँ lift है तो lift का है जिखा है तो देखो इस pendulum पर कौन कौन force लग रहा है उपा T, नीचे M, G, नीचे M और इसी position में pendulum रुखा हुआ है ठीक ना अभी oscillate नहीं कराना है देखो simple method सिखा रहे हैं एक ट्रिक सिखा रहे हैं इसस simple pendulum के परते पोशन को तुम बना साथ तो सबसे पहले काम क्या करो इस tension को ने करो ती क्या tension in stream at equilibrium position equilibrium position when when pendulum does not oscillate and a pendulum does not oscillate ठीकर आप pendulum जब oscillate नहीं करता है तब जो है string में tension है कि equilibrium position करते हैं पतलाव को tension कि इतने भी equal होगा तो जाई नहीं इस lift में बैटा हुआ आदमी क्या का रहा है कि भाई देखो lift तो रुका हुआ हुआ कि इसको तो रुका हुआ हुआ कि जिस प्रेम में तुम बैट जाते हो जैसे तुम अर्थ पर बैटे हुआ तो अर्थ तुम को रुपी नजर आती है कि नहीं तो वैसे ही ये lift भी इसको रुका हुआ नजर आए अब जो है एक वर्ड होता है G-E-T-V-E मतलग कि जहां पे तुम G लिखते थे 9.8 मीटर पर सेकेंडे स्कॉार या 10 मीटर पर सेकेंडे स्कॉार वहां तुम क्या लिखो हुआ तुम लिखो हुआ ती बाइद क्या लिखो गे ती बाइद टेंशन में M से डिभाइद कर जाएद क्या आए फिर से समझेड़े टेंशन इन स्ट्रीं फिर टेंशन इन स्ट्रीं इतिकलिब्रियम पोजीशन फिर पेंडूलम ड़ज नॉट ओसिलेट पेंडूलम यह वो उसिलेट नहीं कर रहा हो और उसके मीन पोजिशन पे जब वो रुका हुआ हो तो उसका टेंशन क्या है चलो जी कितना है लिए तो M G पलस A में Divided by M बोलो कितना हो गया G पलस G की वैलेंट निकल लिया है अब तुमसे पुछा गया इसमें नाया कुछ नहीं करना है Time period of oscillation क्या होगा oscillation तो बूलेंगे Time period हो गया 2π अंडरूट A y G की वैलेंट मतलब G के जगा जो है ना value change हो जागा जैसे ही लिफ्ट में मूव्मेंट होगा तो G का value जो है अगर यही लिफ्ट रूखा हुआ रहता ना तो क्या लिफ्ट है कि G जो कि वो लेंपी ना लगता T किसके इक्वल होता M G के तब सी लोगोर्स का बात नहीं होता और तब तो M G वाई M करता तो G ना आ जाता यह नहीं ना आता तब तो 2π अंडरूट अंडरूटल वाई G होता है लेकि लिफ्ट में जब एक्सलरेशन आ गया तो G का value बदल यह मतलत जी की वैलेट के जगह तो उपको क्या लिफना पड़ेगा जी प्लस यानि टूप अंडरूटल वाई जी प्लस समझ गया ज़िए चलो यह तो हम लोग ताइम क्रेंट निकालना सीब है इस के से अब थोड़ा सोचो अगर ऐसा होता है कि यह जो लिफ्ट है डाउंवाड में जा रहा होता यह एक्सलरेशन से नीचे जा रहा है यह उपर T, नीचे M जाए है चलो अप फर से तुम लिफ्ट में बैट है आपकी तुम लिफ्ट में बैट हो गए तो सीडो की देर जाए रहे जुडो कर सुपर नोंकि लिफ्ट का जिधा रहा रहे अश्रेशन होगा जिस frame में तुम बैटे हो उसका जिदा रेक्षरेशन होगा सीडो फोर्स उसके अपोजित में होता है तो जाए है सीडो फोर्स उपर अब equation तुम लिखोगे लिखो तो क्या equation लिखोगे लिखोगे ना T is equal to लिखो T plus M T plus M is equal to M G बोलो T कितना हो गया M G minus A में T निकल गया अब जब T निकल गया तो पूछा जाए तुम से G equivalent क्या होगा G equivalent लिख लिखोगे है अभी क्या सिखाया तुम को बोलो G equivalent कैसे निकलते हो T by M T by M तो T कितना है तो T हो गया M G minus A divided by M मतला तो कितना हो गया G minus A तो time period क्या लिख होगे 2 by under A by मतला तो यहाँ G की वैलेंट न लिखते है वहाँ क्या लिख है G minus A कि यह time period जो है बड़ा सोचो तो lift A acceleration से उपर जा रहा मतला ताइम period बढ़ गया कि खट गया जब lift रुका हुआ रहता है तब तो time period होता है 2 by under or 10 by G और यहाँ G plus A हो गया न तो बतला तो G plus A होने से time period बढ़ा कि घटा है तो जाहे तो गट गया तो denominator में term बढ़ेगा तो time period गटेगा है time period गट गया है इसमें देखो जहाँ G इतने जवाहां का लिका हुए G minus से तो यह term जब घट गया G से कम हो गया तो time period बढ़ गया न अब देखो तुम से objective question ऐसे पूछ दिया जाता है कहाँ जा तुम से एक pendulum clock है जाना pendulum clock है अब pendulum clock जो है लिफ्ट में लटकाया हुआ है ऐसे तुम जाना जो standard pendulum clock होता है दिवार में लटकाया हुए pendulum clock जो होता है उसका time period दो second होता है फिर ना 2 pi under hotel भाई जी जो standard pendulum clock है उसी को seconds pendulum भी होते है time period उसका दो second होता है two seconds और जो है तुम से कोई गा इस लिफ्ट में pendulum clock को नटका दिए लिफ्ट ये एक लेशन से उपर भागने लगा बतलाव तो ये जो pendulum clock है वो पहले से fast हो जाएगा slow हो जाएगा या वही time देगा correct time ही देगा घड़ी fast होगा कि slow होगा तो देखो पहले ये बतलब ताइम प्रियेट बढ़ लिया की घट गया ताइम प्रियेट घट गया तेखो ताइम प्रियेट घटने का मतलब क्या हुआ जाने में एक सेकन लगता था यानी एक सेकन लगता था लेकि और चो है time-create घट गये जल्दी-जल्दी oscillation करने लगा, जल्दी-जल्दी oscillation करने का मतलब हुआ कि घडी fast हो तो नहीं देगा, ना correct time ये देगा, ना correct time away देगा, लेकिन इसमें कहा जया जाए, time-create घटना मतलब pendulum clock जल्दी-जल्दी चलने लगा, अब जैसे जाने आन में उसको 2 second लगना चाहिए था, लेकिन 2 second के पहले ही वापस आ जा जा रहा है, तो ये घडी fast हो गया, जो सुने में बड़ा उट्टा लगता, time-create घट गया, time-create घट गया, तुम ऐसे समझना है, कि मान लोग पटना से दिली तुमको train से जाना है, और तुम चल्दी पहले है तो घडी, slow हो, चल्दो पेंडलम क्लॉक से रिलेटेट ट्रॉलिंग बनाएंगे, ये दो एक जामपल तो देहां, है ना, पहले हिस्ता तुम लोग एक screenshot लेगे, चल्दो अब नेक्स्ट एक जामपल करेंगे, सबोज करो, कि एक lift है, और ये जो lift है, ये constant velocity से upward में में जा रहे है, इतना इसता velocity constant, तो सोचो तो, उपर लग रहा है, नीचे लग रहा है, इसका length scale दिया हुआ, अगर तुम link में बैट भी जाओ तो link में कोई acceleration नहीं नहीं है, याद रखना, कोई object रूखा हुआ रहे है, या constant velocity से जाए, net force दोनों में जीरो होता है, क्योंकि रुका हुआ भी है, तो acceleration जीरो, constant velocity से जा भी रहा है, तो acceleration जीरो, याद ये बात याद रखना, आप तो इस lift में बैट हो, चाहिए मत बैट, से जीरो पुर्ज का कोई बात होने वाला नहीं है, तो ऊपर लग़ा T, नीचे क्या लग़ा M की, बतलाओ तो T किसके equal हो गया M, क्या सिखाया है, जब भी simple pendulum का time period निकालना हो, कोई भी केसेज में निकालना हो, तो सबसे पहले, जो उसका equilibrium position है, जहां वो रुका हुआ होता है, उस position में, stream में tension निकालना हो, आप चलो T equal Mg के होगे, या तुम कहोगे नहीं, उपर जा रहा है, तो ऐसे नहीं निखने, उप पर पर्स T, नीचे Mg, T minus Mg, mass into expression, तो constant velocity है, तो expression 0 ही नब होगा, तो बतलाव तो T Mg के equal होगे, यानि सीधे बोलेंगे T equal to Mg, तो कहोगे, यहाँ सिदो पर्स का बात का है निके, बोलेंगे, सिदो पर्स होता है M into A, velocity जब constant है, तो expression नहीं निकालना है, तो सिदो पर्स का ब valent निकालना पड़ेगा, तो G की valent क्या होता है, बोलो, T Y M, यानि M D Y M, यानि की E की valent हो गया, G, तो G के नहीं कोल आगया, अब तुम से पूछा जाए, time period of oscillation क्या होगा, तो बतलाव को time period of oscillation, 2 by under root, L by G की valent जो बोलते हो, तो G की valent है, अगर तो G ही ना आगया, यानि अगर तुम से कोई person कहे, कि pendulum clock जो है, constant velocity से उपर या नीचे या ओरिजेंट नी, कोई direction में जाए, तो याद रखना, उसका जो है time period of oscillation में, कोई changing नहीं आता है, ना वो गड़ी fast होगा, ना slow होगा, अगर lift constant velocity से जाए तो, एकना एक example और लेते हैं, बदे इसका screenshot लेते हैं, चलो अगर हम लोग next example लेते हैं, जैसे मान लो, कोई vehicle है, एकना car है, bus है, उसमें एक pendulum को sustain कराते हैं, और एक car यो है ना, salvation से आगे की और जाए, अब तुमसे पूछा जा रहा है कि time period of oscillation क्या है, तो सोचो, तुम, जब तुम car को ये acceleration से लेते हैं, तब pendulum जो है, उसका position को change हो जाएगा कि ना, पड़ा इमेजिं करो ना, एक दागा से ball को लटका दी, ये acceleration से दोटना लेगा, इससे तिर्चे हो जाता है कि ने, कुछ slank हो जाएगा, यानि कि, ये pendulum कुछ इस तरह के position में पहुंचे, देखना, कौन-कौन force लग रहा इस ball पार, तो इधार लग रहा T, नीचे लग रहा MG, और अगर तुम, इस lift में बैठे हुए हो, है ना, या वेहिकल में अगर तुम बैठे हुए हो, और ये वेहिकल ए एक्सलरेशन से आगे क्यों और जा रहा है, तो भाई तुमको शुरू में बतला है कि कोई भी frame में, अगर तुम बैठ जाते हो, तो frame तुमारे लिए क्या होता है, रूप जाता है, और तब तुम सीड सीड़ पोर्स लग रहा है, सीड़ पोर्स कितने की इक्वल होता है, में टूर, यानि देखो जब कार एक्सलरेशन से जा रहा हो, वेहिकल एक्सलरेशन से जा रहा हो, तो उसमें जो लटकाया हुगा पेंडूलम, वो कभी वर्टिकल नहीं रह से, अगर रुका हुगा भी इन पोजिशन, अकार भागने लगे तो इन पोजिशन इधर करें हो, यानि कि अब तुमको निकालना होगा इसी स्ट्रीम में टेंशन कितना, तो कैसे निकालना, तो देखो, यह सब तांग तो तुम अल्ड़ी किये हुए हैं, लिए चलो, दो तरीका है टेंशन निकालना, एर को तुम अईसे निकाल साकते, कि यह थिटा तो यह थिटा, इसी पोजिशन में रुका हुआ है, उप्र हो गया, पी घॉस थिटा, इधर क्या हो गया, टी साम थिटा, बोलो टी साम थिटा किसके इकवल? M into A T cos theta किसके equal M into G के है न दो equation आ गया जरूरत क्या चीज़ का है तो जरूरत है tension का अगर जरूरत theta का होता तो दोनों को divide कर गयते तो T, T cancels theta निकल जाता लेकिन आपको उसका जरूरत यहाँ पे नहीं तो कैसे निकाले tension को तो equation first square plus second square तो T square sin square theta plus cos square theta M is plus M G है न sin square theta plus cos square theta one M को बाहर निकाल दो यहाँ अगले state में उसको कर देंगा M A square plus M G जरूरत tension किसके equal M under root A square plus G अब तुमसे कहा जाएं कि G की valence क्या होता तो बोलेंगे T by अभी सिखाएं न कि जब भी simple pendulum का time period निकालना वो कोई भी केसेज में तो सबसे पहले क्या करना string में tension निकालना उसके mean position यानि जब वो oscillate न करे और जिस position में रुका हुआ रहे उस position देखो तो M A square plus G square divided by बतलाव कितने T equal आ गया यानि जो G की valence है वो इतना हो आप तुमसे कोई पुछे कि बतलाव time period क्या होगा तो time period का formula तुम जानते हो ना 2 pi under root L by G equivalent तो time period कितना आ गया जी है तो बोलें गे 2 pi under root L by under root G square plus A square कितना A square plus G square जो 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 एक ही बात है निकल गया है तो इस case में भी देखो अगर तुमसे कोई कहेगा कि अगर यह pendulum clock है तो slow हो जागा कि fast हो जागा तो देखो नॉर्मल वेर में time period को 2 pi under root L by G लेकिन यह वाला time G से बड़ा न हो गया यानि time period घड़ जाएगा यानि कि घड़ी जो होगा pendulum clock जो होगा वो fast होगा ठीकर तो इस ताबी जो है यह की screenshot लिलो चलो यह की example हम लोग लेते हैं थोड़ा तुम लोग भी सोचना help करना यह question पूछ रहे हैं अब यह small size का ball नहीं दिया है यह given size का ball चलो इसका radius मान लो आप है simple pendulum आप दिया हुआ है question में देखो आप आप दिया हुआ है तो जो लिखते हो ना time period 2 pi under root l y g तो l न लिखके क्या लिखना परेगा l plus हमेशा जो है length का मतलब होता है point of suspension से center of gravity का distance क्या से लटकाए हो उसे center का distance ठीक है तो समझना बढ़े है तो time period जो है कि इस hollow stair में इस wall में पानी को खर दे चलो water fill कर दिया गया है इसके अंदर ठीक है ठीक न water fill कर दिया अब जो है तो इसको कुछ velocity देखे वो select कर दिया ठीक है time period कोई कुछ है तो time period यहीं कर दिया लेकिशन कोशन यह नहीं है कोशन कर रहरा है कि इसके bottom में इक hole कर दिया तुक न bottom में इक hole कर दिया दिया है और इस hole Finally पानी बाहर भी कलते है Rendular moscill At और पानी बाहर कर दिया जा रहा है अब तुमसे पूछा जा रहा है कि इस पेंडुलम के टाइम प्लियर्ट पर क्या ही खेलते हैं यह न? प्रसोच में प्रस्थ आप्शन है कि टाइम प्लियर्ट है यह न? ताइम प्लियर्ट remains unchanged यानी टाइम प्लियर्ट को उसे लेना देना नहीं है पानी भरा हुआ रहे है विखानी है। ताइम प्लियर्ट remains unchanged अगला अप्शन है टाइम प्लियर्ट आभ्यकeter जिक पर्सक्राइट wheels एं विकृब्यकित घर्णट धर्णार्णे थैंडŋ लोग्ती ए क्ःषक आडर्णू आट कर्स्टाइब जा अजर्ड जाड़्कर को चालमुञ ए जा विकृब्यकित हकमृट ओक दोर्ण जाहि छो Heart कान Schn мощ कार्ण। दोफ सामे कर दो सृछ नहीं कर दो तोर दो समय कर दो पुट समय आब्रोफ समय कर दूझसोन बायक सोटिक दोतिक है Diesel बायक and finally becomes equal to, equal to, illicit value, ठीक, देखो ये चार आपसा, प्रसो चुप, पैंडुला को सिरेट करना, टाइम प्रियर्ड क्या होगा, तो देखो, तुम बोलो गेना, टाइम प्रियर्ड का फॉर्मुला होता है, टू पाइ, एल प्लस आर वाइच, यही होता है, तो फिक्स है, कोई ऐसा नहीं, लिफ्ट में तो लटकाया हुआ है, नीचे में तो जी ही ही, अब थोड़ा सोचो त जब पानी नीचे के दे, कुछ टाइम के बाद जो है, अगर इसका तुम फीगर दे, चलो यहां पर बना दे रहें डाइक, कुछ टाइम के बाद अगर तुम दे, तो मालो इसका हाप पानी जो है बाहर, नीचे में पानी है, हाप पार्ट में पानी है, हाप पार्ट खानी ह प्रसोचो तो, अभी इसका जो सेंटर है, वो यहां, सेंटर अफ मास हो है, यहां पे है, पूरी तरह से पानी बढ़ा हुआ है, सेंटर अफ मास यहां, लेकिन क्या इस केस में भी सेंटर अफ मास यहीं होता, बुलो, तो जाईर उपर वाला पॉरसन जो है, कम मास का हो गया, नीचे वाला ज्यादा मास का हो गया, तो अब तो बीज में सेंटर अफ मास ना हो करके, जिदर ज्यादा मास रहता है, उदर सीट कर जाए, यानि कि, अब जो है, L प्लस, यहां से यहां तक का जो डिस्टेंस है, वो देखना पड़ेगा, कि इसका भैलू क्या होगा, यानि नी time period, two pi under root a plus r by g न बोल करके, क्या बोलना पड़ेगा? two pi under root a plus x वाइची तो बोलो तो X तो बढ़ा हो गया ना R से यारी टाइम प्रियेट पर क्या ही गट हुआ है टाइम प्रियेट बढ़ गया जितना ही ये वाला पोर्सन जादा होगा बोलो टाइम प्रियेट उतना ही जादा होगा कि नहीं तो टाइम प्रियेट तो बढ़ गया कि वो हमेशा constant लेगा इसलिए याद रखना यहाँ जो term लिखते हो अकसर air जो लिखते हो air मतलब होता है point of suspension से जो center of mass है ball का center of gravity है ball का उसका distance generally center of gravity इसके center पे ही होता या पूरी तरह से fulfill of water तो center पे ही होगा लेकिन अगर कुछ पानी बाहर निकल गया तब जो है यह तो नीचे आगया तो time period बढ़ गया कि ने लेकिन अब देखें इससे में आगे जापन देखें देखो आगे जो है थोड़ा इस तरह से बेगिन करो और पानी कुछ जादा बाहर निकल गया अब बिल्कुल जो है न वो इस पोजिशन में पहुच गया पानी तो सोचो और यह जो नीचे का पोर्शन है और इतना जो पोर्शन है तो उपर वाला का मास्ट है इतना कम वाटर का मास्ट इस पूरे पेर का मास्ट से तो जादा नहीं हो जाएगा तो आप धीरे धीरे जो है से जो सेंटर ओपमास इधर आईगा और जब पूरा पानी निकल जाख तो फीर से सेंटर ओपमास कहा आ जाएगा तो वही पर आजाएगा जहां पे इसका सेंटर है बड़ा समझना पानी अगर होता ही नहीं पूरी मतलावे empty होता, खाली रहता अगर, तब तो center यही नहीं होता, तो बतलाव तब तब L plus R लिखता कि तो ? पूरी तरह से खाली होता, तो क्या लिखता ? L plus R अब सोचो, अगर मांदो, तुमसे किसमे तो पानी बह दी आगा था, और कारा पानी निकलते जा रहा है जब पानी निकलते जाएगा, तो जब मालों कि पानी हाफ हो गया, तो सेंटर अव ग्रेमिटी कहीं इधर आ लिगा, लेकिन जब और पानी निकलेगा, तो दीरे दीरे सेंटर अव ग्रेमिटी किदर जाएगा, तो सेंटर अव ग्रेमिटी उपर भागेगा, और फाइनली कहा दीखना पड़ेगा कि नहीं कि तुमको क्या बोलना चाहिए सही अंसर बोलें कि time period बढ़े इंट बढ़े गटेगा फिर time period घटेगा तोंकि यह वाला जो effective length है जिसको अन्हों करेक्ट बहुत है फिर घटेगा और finally जो है time period वही हो जाएगा जो कि start , इसले कौन option तो देखो कुछ बात तुम लोग बता रहे हैं जो आप आप बिल्कुल प्रोपर्वे में आ रहे हैं जिससे कि तुमको प्रिंटेड नोट्स वगेरा भी सब दे सके सब कर सके क्योंकि बढ़ते जा रहा है हम लोग तो सोचे कि बहुत जल्दी जो है तुमारा क्लास्रूम को सुरू हो जाएगा लेकिन ऐसा अभी फिलहाल दीख नहीं रहा है तो हम लोग जो है तुमारे इस वीडियो लेक्चर पर भी सब पर अभी तुम दो टॉपिक पर जब बहुत एस्ट्वेंट कर्फ्यूज है ना वो गलती से कुछ लिग भी दिया था कि एसेचेम 12 में कुछ ने स्ट्वेंट कंफ्यूज है कि एसेचेम कहीं 12 में तो नहीं नही तो हम वो प्रॉब्लम को अभी बतलाए नहीं और तुम में से कुछ बच्चा जो एसी वर्मा अगरा फॉलो कर रहा होगा तो उसमें पहला ही चैप्टर एलेक्टिक फिलन पोटेंसियल है तो कुछ बच्चा सोतरा पोटेंसियल का तो आप आप ही नहीं किये तो बिलकुल तो उसमें पोटेंसियल जो है वो नेक्स चैप्टर में दिया हुआ है तो उसमें आएंगे तब तक तुम क्या करो अभी जो एस्चम से रिलेटेड जो कंसेप्ट सिखाए है जो हमबर्ग दिये हुए है अगर तुमारे पास लब्ध है हमबर्ग से कंटेंट तो ठीक है तो तो मैं बोल देता हूं को तुमको जो है उतना पॉसन ओमबर्ग में दे दे कि तुम ट्राइ कर सबोब या मैं डिशनल ओमबर्ग नहीं दे रहे अगले जिए पढ़ाएंगे तो तुमको ओमबर्ग देंगे और आज हम लोग इतना ही सीखते हैं ठीक है धन्युक्त